आईए संगीतानजली म्यूजिक स्कूल में आप सबका फिर से स्वागत है आज मैं आपको एक मूवी सौन सिखाने जा रहा हूँ बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया है इस गाने के लिए बहुत ही अच्छा गाना रहा अपने समय में बहुत ही फेमस रहा और लोग अभी भी इसे इंज्वाइ करते हैं दिल है के मानता नहीं तो मैं आपको कोशिस करता हूँ सिखाने का इसे हर्मोनियम पर आप ध्यान से देखें और मैं बता दूँ कि ये खमाज का स्वर है कोमल नी है इसमें बाकी सभी स्वर शुद्ध हैं तो खमाज माना जा सकता है वैसे तो मैं पहले भी बताया हूँ कि light music जो होता है उसमें कुछ ने कुछ mix notes होते हैं वो exact rag में कई एक बार नहीं होता है तो लेकिन कुछ main स्वर जरूर होता है rag का तो उसे ये कहा जा सकता है कि मूल ये इस rag में है तो इसे कहा जा सकता है खमाज rag में है दिल शुद्ध गा से शुरू हो रहा है दिल है, दिल है, है जो लेते हैं, वो गह से रे को टच करते हुए सा पे आते हैं, तो एक खटका बनता है, दिल है, दिल है, के मानता नहीं अब यह देखिए, मानता नहीं, रे पर है, दिल है, के मानता नहीं अब मानता कई एक तरह से है, दो तिन तरह से मानता है, जिसमें से एक यह है, प्लेन रे पर, मानता नहीं दूसरा है, मानता नहीं, और तीसरा है, बड़ा ही अच्छा है, जो फिमेल वॉइस में है, बड़ी, बहुत ही अच्छा मुझे लगा है वो, तो यह तीन तरह से मानता को लिया जाता है, तो आप उस पर ध्यान दें, पहले इसको बेसिक पहले तयार कर लें, फिर उसके बा दिल है के मानता, रे रे नी, मानता नहीं, नहीं, पॉपर, नहीं, सी शार्प से मैं बजा रहा हूं इसको भी, नहीं, दिल है के मानता नहीं, ठीक है, दूसरी लेता है, मुश्किल बड़ी, मुश्किल गागामा, मुश्किल गामा, मुश्किल बड़ी, बा फिर नीचे, मुश्किल बड़ी है, है में, गले में एक लोच है, गला जो है, वो शेक करता है हलका सा, वो होती अच्छा क्वालिटी बन पाता है, वाह, है, ह मुश्किल बड़ी है रसमे मुहबत जान दे गर्गसा बत रसमे मुहबत हवा आ जाएगा मापे रसमे मुहबत ये जानता ये जानता ही नहीं गवर करें ये जान ये जान सारे गसा ये जानता ये जानता ता जो है सारे गमा ता ही नहीं ता ही नहीं रसमे अगर खटका मुर्की और सब कुछ को आप बजाने के साथ-साथ बजाने में भी उस काम को करें और गाने में भी करें तो आवाज में क्वालिटी आ साथा मुश्किल बड़ी है रसमे मुहबत ये जानता ही नहीं देखिए गरी गरी सारे हो दिल है के मानता ने एक मानता इस तरह भी है मान रे मारे मानता ने ये हो गया अब लड़की की आवाज में जो है वो भी इसी तरह है हो के बाद हो दिल है के मानता ने ये बेकरारी चीक उसी तरह जैसे मुश्किल बड़ी है ये बेकरारी क्यूं हो रही है क्यूं हो रही है ये जानता ही नहीं चीक उसी तरह है बिलकुल पहली लाइन की तरह ये जानता ही नहीं हो दिल है के मानता ने फिर बड़ी की आवाज है दिल है के मान अगर आपके गले से निकल सकता है तो आप उसे प्राकिस कर सकते हैं आई ये अंतरा को करते है दिल तो ये कोमलनी से मैं एक बात बताओं जिन्होंने भी ये कंपोजिशन बनाया है मैं उन्हें सेल्यूट करता हूँ बहुत ही अच्छा प्राइशन है और फिर कुमा सानु जी गाय भी से बहुत अच्छा है तो मैं बड़ा ही आदर करता हूँ दिल दिल तो ये और सही बताओं मुझे गाने में बहुत मज़ा आता ये सब और इस्पेशली तब जब मुझे रिकॉर्ड जिसा नहीं गाना पड़ता है अगर मुझे एकदम रिकॉर्ड जिसा गाने बोलें आप केरियोकी के साथ गाने बोल दें तो मैं बंद पड़ जाओंगा क्योंकि मुझे बंधन सा महसूस होता है एक तो और फिर मैं याद नहीं रख सकता हुतना इसलिए मैं क्लासिकल स्टाइल में अपने फ्री स्टाइल में गाता हूँ मुझे बड़ा मज़ा आता है बस अपने आनंद लेने के लिए गाता हूँ और कुछ मेरे फैंस हैं जो मेरे गाने के स्टाइल को बहुत पसंद भी करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है यह इस तरह है, दिल तो ये चाहे, नीधा, दिल तो ये, नीधा माधा, नीधा माधा, आर्मोनियम बजाने में, पा को टच करते हुए अगर आप भागें, तो उसमें खटका बनेगा, यह ना, दिल तो ये, और आवाज में भी उसी तरह बनाएगे, दिल तो ये चाहे, हर पल तुम्हे हम, हर पल गापा तुम्हे नीधा, हम, पामा, पामा, देखिए, पामा, पामा, तो अगर सही धंग से आप नोट को खाली समझ जा, तो आप पामा, पामा भी गा सकते हैं, इस तरह हैं, पामा, पामा, लेकिन वो क्वालिटी नी बनेगे, तो इसको कैसे गाएंगे, हम, हम, पामा, पामा, दिल तो ये चाहे, हर पल तुम्हे हम, बस यूही, धाधा नीधा, बस यूही, देखा करें, बस यूही, देखा, देखा करें, नेक्स लाइए, आओ कुछ, आओ कुछ, ऐसा करें, मर के भी हम ना, तुमसे जुदा हो, आओ कुछ, ऐसा करें, मुझ में समाजा, मुझ में सा से शुरूता, मुझ में सानी धप, धप थोड़ा फास, मुझ में, मुझ में समाजा, समापधपमधाजा, समाजा, आपास आजा, आपास दानी सा, आपास आसारनी, आ को ऐसे लें तो बहुत अच्छा रहेगा, आजा धप धप, फिर से, मुझ में समाजा, आपास आजा, हम दम मेरे, हम नसी, कैसे करेंगे? हम दम मेरे, पधसा, हम दम मेरे, हम नसी, नीधसा, हम नसी, म्यूजिक बसता है वहाँ पर, आपको गाना नहीं है वहाँ, हम दम मेरे, हम नसी, दिल है के मानता नहीं और मैं समझता हूँ कि, अस्थाई और अंतरा अगर आप समझ गए अच्छा से, तो आप इसे बहुत ही अच्छा गा सकते हैं और बजा सकते हैं, जब अपने टेकनिक से गाते बजाते हैं, अगर आप उसके क्लासिकल को जानते हैं, तो आप अप म्यूजिक भी बजा सकते हैं, उसमें बहुत ही इजीली, कोमल नहीं लगता है, तो म्यूजिक जो बजेगा, वो करीब-करीब उसी स्वर के आसपास घूमता रहेगा, तो उस तरह से म्यूजिक आप अपना भी अगर बजाना चाहें, वैसे रिकॉर्ड के गाने को जब हम गाते हैं, तो उसमें रिकॉर्ड का म्यूजिक बजाएं, तो बहुत अच्छा है, कुछ इस तरह से म्यूजिक बजा जा सकता है, लेकिन अगर आप रिकॉर्ड के म्यूजिक को याद करें, तो बहुत अच्छा है, तो आप इसे अच्छा से प्राक्टिस करें, एक बात मैं हर वीडियो की तरह इसमें भी बोलूँगा, एक एक पंक्ती को प्रापर तरीके से देखें, जब आप बार बार वीडियो को देखेंगे, तभी आप उसके बजाने के टेकनिक को समझ पाएंगे, और उसे गले मुतार पाएंगे, अगर आप रफली खाली समझ लिए, ओ ओ ओ यह सब नोट लगता है, चलो इस तरह बजा लेतें, नहीं, मैं कहिए कि स्टुडेंट को देखा हूँ, जो भजन सीखते हैं मेरे चानल से, बहुत सारे भजन वो निकाले, तो निकाल तो लिए, सही सारे नोट ठीक से निकाल लिए, लेकिन उस नोट को किस तरह बजाना है, कहां पर थोड़ा फास्ट है, कहां थोड़ा स्लो है, उसके माइनर चीजों को जो बड़ा ही सुक्ष्म चीजें हैं उसमें, उस पर ध्यान नहीं देते, जिसके कारण क्या होता है? वो रफ बनता है, जैसे मान लीजे, जैसे दिल है के मानता नहीं को अगर हम ऐसे गाएं, दिल है के धानिता नहीं, एक ही लाइन से आप समझ सकते हैं, मैं जैसे गा रहा हूं, स्वर वही है, लेकिन उसके गाने के टेकनिक्स को हम फालो नहीं किये, ठीक है? तो जब आप वीडियो देखते हैं किसी भी गाने का, तो उसके टेकनिक को फालो करें और धंग से बजाएं, धंग से गाएं, आप अच्छा गाते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है, और आप जितना सीख पाते हैं, मुझे उतना ही आनंद आता है, और भी टेकनिकली अगर आपको डीपली म्यूजिक सीखना है, तो आप निश्यतरुप से मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं, कॉंटेक्ट करने का जो आप देख रहे हैं साइट नीचे में भी है, और smsqueens at yahoo.com पर आप इमेल कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप इमेल करें, आप अपना address, phone number, whatsapp number जरूर भेजें, ताकि मैं आपको contact कर सकूँ, ठीक है? और फिर हम बात कर सकते हैं, आपके skill को मैं सुन सकता हूँ, और उसके बाद सीखने का काम शुरू कर सकते हैं, ठीक है? चार-पांस तरह के packages हैं, मैं वीडियो पर बताया भी हूँ, तो जिस package में भी आप जहां fit होते हैं, अगर face-to-face आप सीखते हैं, तो निश्चित रूप से वो मैं कहूँ कि कम से कम 50-80% better है सीखने से online video से, मैं online video इसलिए डाला हूँ, ताकि जो गरीब हैं, जो कम effort कर सकते हैं, वो उससे भी कुछ सीख सकते हैं, मैं चाहता हूँ कि हर व्यक्ती कुछ सीखे, ठीक है? इसलिए face-to-face सीखना अधिक बहतर है, क्योंकि video आपको ये नहीं कहेगा कि आप गलत practice कर रहे हैं, लेकिन मैं face-to-face में आपको बताऊंगा कि आप गलत practice कर रहे हैं, तो आपकी उन्नती अधिक होगी, निश्चित रूप से more than 50-60% improvement, faster और अच्छी होगी, इसलिए face-to-face सीखना ज्यादे बहतर है, परन्तु अगर आप afford नहीं कर सकते हैं, तो आप अगर subscribe कर लेते हैं चैनल को गुरुजी अजे जहा, संगीत साधना केंदर चैनल को अगर आप subscribe करते हैं, तो आपको मैं सीखने के videos देता हूँ, हर एक मन्त में 4 videos आप ले सकते हैं, और उसे भी आप सीख सकते हैं, और निश्चित रूप से आपकी प्रगती उसमें भी होगी, हाँ, थोड़ा कम ठीक है, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलूँगा, तब तक के लिए, धन्यवाद, थैंक्यू सो मच पर वाचिंग, फिर से मिलूँगा मैं, नमस्कार.